तो गोहम के लगायक लगिन, गोहम के बुनेक लगिन उकर उन्नत प्रभेद कौन कौन है से के जाने के चाहिए। तो यदि बेरा रहते बुनत ही रौरे मन तो गोहम कर उन्नत प्रभेद है नौ एक शून्य सात देवा, जेके बेरा रहते यदि बुन देली तो इकर उपज भेटाई चालीस से पचास क्विंटल प्रति हेक्टर। यदि रौरे देरी से बुनत ही तो ओकर लगिन उन्नत प्रभेद आहे एच डी दो छः चार तीन गंगा, एच यू डब्ल्यू दो तीन चार, जेकर उपज क्षमता मिली रौरे के पैंतीस से लेके चालीस क्विंटल प्रति हेक्टर। देखो अब आगे देखब कि बेरा रहते माने कि अक्टूबर कर मध्य से नवंबर कर मध्य तक बुनेक लगिन जे गोहम के बेरा रहते यदि बुनल जाए तो उकर उन्नत प्रभेद है सी तीन शून्य छः के आठ शून्य दो सात एच डी आर सात सात के आठ नौ छः दो। इकर उपज क्षमता है बीस से पच्चीस क्विंटल प्रति हेक्टर। अब बिहिन दर, बिहिन कर दर 125 किलोग्राम प्रति हेक्टर रहे चाहिए। पाछे से बुनेक लगिन बिहिन कर दर 130 किलोग्राम प्रति हेक्टर रहे चाहिए। इकर से दवाई करल बिहिन कर प्रयोग करे चाहिए। एक किलो बिहिन लगिन बीटा या वैक्स कार्बेंडाजिम कर दो दशमलव पाँच ग्राम मात्रा एक किलो बिहिन ले बेसा है। अब उर्वरक मनक मात्रा और उकर प्रयोग का लेखे करल जाए सके देखो। अवस्था है, उर्वरक कर मात्रा है किलोग्राम में और उकर प्रयोग विधि। पहल अवस्था है पटायक अवस्था में बेरा रहते यदि बुनत ही रौरे मन तो उर्वरक कर मात्रा रहे चाहिए एक सौ बीस अनुपात साठ अनुपात चालीस। इकर प्रयोग का लखे करल जाए। नेत्रजन कर आधे आध और स्फूर कर और पोटास कर पूरा पूरी मात्रा बुनेक बेरा दे देवे। नेत्रजन कर बाँचल के पहिल धाव पानी पटाल बादे उ परिवेशन करें। दोसर पटायक अवस्था में देरी से बुनेक भाई इकर ले उर्वरक कर मात्रा कितना होए चाहिए अस्सी अनुपात साठ अनुपात बीस।
और इकर प्रयोग विधि नेत्रजन कर आधे आध और स्फुर और पोटास कर पूरा पूरी मात्रा बुनेक बेरा दे देवें। नेत्रजन कर बाँचल के पहिल धाव पानी पटाल बादे उ परिवेशन कर देवें। तीसर अवस्था है बेगर पटायक ठाव में बुनेक लगिन। इकर ले उर्वरक कर मात्रा कितना रहे चाहिए? साठ अनुपात तीस अनुपात बीस। इकर प्रयोग विधि सब उर्वरक कर प्रयोग बुनेक बेरा कर देख चाहिए। अब फसल लगा थी तो पानी पटाए कर दरकार है, तो पानी कर उपलब्धता और फसल के जैसन जरूरत रहे उसने है पानी पटाए कर ई नियर कर अवस्था में करें। पहिल धाव पटाए क्राउन रूट निस्केल से बेरा और बाइल निस्केल से बेरा दोसर धाव पानी पटाए देख चाहिए। तीसर धाव कर पटाए क्राउन रूट निस्केल से बेरा, बाइल निस्केल से बेरा और दुयो में जेखन दूध आयल से बेरा तीसर धाव पानी पटाए देख चाहिए। चौथा धाव कर पटाए क्राउन कर निस्केल से बेरा, कल्ले पूरा हो जायल से बेरा, बाइल निस्केल से बेरा और जखन दुयो में दूध आयल से बेरा गहुम के चौथा धाव पानी पटाएक दरकार है। पांच धाव कर पटाएक क्राउन रूट निस्केल से बेरा, कल्ला जखन पूरा हो जायल सेखन, डांठी में गेंठ बनेक लागे से बेरा, बाइल निस्केल से बेरा, दुयो में दूध आयल से बेरा पांच धाव पानी पटाए देख चाहिए। छह धाव कर पटाए क्राउन कर बनेक बेरा, कल्ला पूरा होल बादे डांठी में जखन गेंठ बने से बेरा, बाइल में जखन फूल आए से बेरा, दुयो में जखन दूध भरेक लागे से बेरा और दुयो में डांट होल बेरा छह धाव पानी पटाए देख चाहिए। अब पानी पटाल बादे खेती तो लहलहाई भाई, लेकिन इकर में निकाई गुड़ाई जरूरी है। पहिल धाव पानी पटाए कर बादे माटी कर भुरभुरा होल से घास पात के निस्काय देख चाहिए। चलो अब फसल है तो उकर संरक्षण भी करे बहुत जरूरी है। संरक्षण ई मत है कि उकर में पिलवा मन लाग जाना, बीमारी मन हो जाएला। तो पिलवा कर रोकथाम दिया ई माटी में रहैया धूमिल चरका पिलवा है जे अकवाल बिहीन के और छुआ फसिल कर जैर के खाए जायल। फसिल पियर होए के मुरझाए जायल और आखिर में सूखियो जायल।
इकर रोकथाम, पहिल रोकथाम ई नियर करू। बुनेक से पहले क्लोरोपायरीफॉस 20 EC से बिहीन कर दवाई करू। दोसर है खड़ी फसल में दिया लाइक गेले क्लोरोपायरीफॉस कर घोल 1 लीटर पानी में 2.5 लीटर दवाई के मिसाए के ड्रेचिंग कर देवें। अब बीमारी कर रोकथाम, इकर में बीमारी का होएला, पहिल है करिया पिलुआ माने कि हरदा। डाठी पतई मन और पर्ण छेदा मन में लंबा लाल भूरा से करिया रंगक धब्बा दिसेल, जे जल्दी ये फाट जायल और उमन से भूरा भूरा चूरा निस्केल। इकर प्रबंधन, इकर रोकथाम, इकर उपाय कैसन करल जाए। इकर नियंत्रण से जिनेब या इंडोफिल एम 45 या प्रोपिकोनाजोल टिल्ट 0.2% घोल बनाए के 15 दिनक भीतरे छिड़काव कर देवें। ई बीमारी से पौधा मन के लाभ मिली। सबसे बढ़िया बात यह है कि हमेशा रोग रोधी किस्म कर खेत में प्रयोग करें। अब है दूसर बीमारी पियर पिलुआ। पतई मन में छोटका छोटका अंडाकार नियर हलुक पियर रंगक धब्बा दर में दिसेल और पिलुआ मनक तुलना में पियर पिलुआ देरी से आयल। धब्बा कर फैलाव चमकीला पियर बीजाणु बाहरे आ जायल। अब इकर प्रबंधन करिया पिलुआ नियर करल जायल। तीसर है भूरा पिलुआ। चकता छोट रहेल, गोल रहेल, चमकेल और नारंगी रंगक होयल। दरे से दर नी होए के सतह ऊपरे पसेर जायल। ई बीमारी से चकता कर आकार पियर पिलुआ कर चकता से तनी बढ़ जायल। चकता जल्दिए फाट जायल और बगरा बीजाणु बाहरे निसक जायल। प्रबंधन, ई बीमारी से बाँचेक लगिन जिनेब इंडोफिल एम 45 कर 0.2% प्रयोग करल जायल। अनावृत कंड माने कि लूज स्मट। बीमार पौधा कर सब बाइल करिया चूरा में बदल जायल, उकर में दाना नी बनेल। बिहिन के टेबुकोनाजोल 1.5 ग्राम या वीटावैक्स या कार्बेंडाजिम या औरो सर्वांगी कवक नाश करैया दवाई से 2.5 ग्राम प्रति किलोग्राम बिहिन कर दर से दवाई करें। पांचवा है अल्टोनोरिया पत्र लांछन अंगमारी। पतईमन में छोटका अंडाकार कर चकता पसेर जायल। इकर रंग शुरू में पियर और बाद में भूरा हो जायल।
इकर प्रबंधन दू नियर करल जायल। पहिल है ई दवाई मन से बिहिन कर दवाई करें। दूसरा है इंडोफिल एम 45 या डाइथेन जेड 78 दवाई कर 2.5 किलोग्राम 1000 लीटर पानी में मिसा कर के प्रति हेक्टर कर दर से छिड़के चाहिए। छठा है हेलमी मंथीस्पोरियम ब्लाइट। पतई मन में पियर रंग धार बन जायल, पाछे धार कर रंग भूरा हो जायल। अब इकर प्रबंधन का लखे करू कार्बेंडाजिम कैप्टन या थीरम कर 2 ग्राम चूरा से प्रति किलोग्राम बिहीन कर दवाई करें। खरपतवार कर रोकथाम का लखे करबे किसान भाई बहन मन, तो किसान भाई आइसोपोट्रोन 75% धूल 1.5 किलोग्राम प्रति हेक्टर कर दर से बुने के बादे 25 से 30 दिनक भीतरे कर देवें। कटनी फसिल कर पाकते है बिहान बेरा कटनी करे चाहिए। अभी कर भंडारण भंडारण करे लगिन पहले बिहिन के पूरा पूरी रौद में सुखाए लेक चाहिए, तले कर भंडारण करे चाहिए।